नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुखदेव और आप मेरे चैनल देख रहे हैं Job tak. दोस्तों आज हम बात करेंगे Cochin Shipyard Ltd की तरफ से रिक्वायरमेंट आई है उसके बारे में, जो कि government of India ministry of आती है। और इसमें जो रिक्वायरमेंट दोस्तों आया है आपका I T I, diploma, B BTech आपने कंप्लीट करके रखे हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी आपको पच्चीस हज़ार नौ सौ से लेकर छत्तीस हज़ार सात सौ तक रहेगी। और पूरी जानकारी के लिए वीडियो को तक जरूर देखिए। वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे पर देख सकते तो ये इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और इसकी तरफ से दोस्तों तीन नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें I T I, diploma और बी BTech की आ, सभी के लिए वैकेंसीज है और तीनों का अलग अलग नोटिफिकेशन है और तीनों नोटिफिकेशन इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए आपको एंड तक जरूर देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं डिप्लोमा पास आउट कैंडिडेट के लिए। तो काफी अच्छी इनके लिए रिक्वायरमेंट आई है। यहाँ पर देख सकते हो वैकेंसी नोटिफिकेशन रेफरेंस नंबर यहाँ पर देख सकते हो। और ये जो वैकेंसीज है आपका कॉन्ट्रैक्ट बेसिस रहेगी प्रोजेक्ट असिस्टेंट के लिए, जो कि डिप्लोमा पास आउट के लिए है। आगे मैं आपका I T I और BTech के लिए भी बताने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो। और इसका जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था आपका तीन सितंबर को, ठीक है। और यहाँ पर जो वैकेंसीज है आपका Cochin Shipyard Ltd की तरफ से आया है, जो कि भारत का एक मिनिरत्न कंपनी है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है। और इसमें जो वैकेंसीज रहेगा आपका प्रोजेक्ट असिस्टेंट के लिए, जो कि fix term as a contract basis आपका रहने वाली है थ्री इयर्स का। सबसे पहले जो वैकेंसीज है वो आपका मैकेनिकल के लिए। तो आपने अगर I T I sorry diploma three years का आपने मैकेनिकल से कर रखे हो और आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स है मैकेनिकल में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कम से कम दो साल के आपके पास एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, शिपयार्ड वगैरह या इंजीनियरिंग कंपनी, गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट हो। यानी आपने अगर शिपयार्ड वगैरह में काम किया हो तो अच्छी बात है, प्रेफरेंस मिलेगी। या आपने अगर कोई प्राइवेट सेक्टर में काम किए हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, बट आपको कम से कम दो साल का आपका एक्सपीरियंस होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो वैकेंसीज है वो आपका इलेक्ट्रिकल के लिए। इसमें भी आपका थ्री इयर्स का डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल से रहना चाहिए, थ्री साठ परसेंट के साथ, और कम से कम दो साल के आपके एक्सपीरियंस होना चाहिए। आपने शिपयार्ड से किए हो या कोई भी गवर्नमेंट सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर कंपनी में किए हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए वैकेंसीज है, इसमें थ्री इयर्स का डिप्लोमा आपका इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह से रहना चाहिए। और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी आपका दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस। और इससे इनमें से कोई भी कंपनी से आपने या रिलेवेंट फैक्ट्री कंपनी वगैरह में आपने वर्क किया है और आपके एक्सपीरियंस है तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए है, इसमें भी आपका थ्री इयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट इंस्ट्रूमेंटेशन से, और साठ परसेंट है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, बट दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस भी होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए उसके बाद है नेक्स्ट वैकेंसी सिविल के लिए। तो सिविल सिविल से आपने अगर डिप्लोमा पास आउट है तीन साल का, थ्री इयर्स का, और साठ परसेंट है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, बट इसमें भी दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी I T, आपने अगर डिप्लोमा I T trade से किए, I T branch से किए तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, बट दो साल का आपके एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है।
उसके बाद ऑफिस के लिए, ठीक है, ऑफिस के लिए यहाँ पर थ्री इयर्स का बैचलर डिग्री मांगा गया है। तो आपने आर्ट्स आर्ट्स वगैरह से किए हैं या साइंस वगैरह से या कॉमर्स वगैरह से, कंप्यूटर एप्लीकेशन वगैरह से, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी दो साल का आपके एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद फाइनेंस के लिए यहाँ पर वैकेंसीज है, इसमें आपका मास्टर डिग्री मांगा गया है और इसमें भी दो साल का आपके एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसका फॉर्म जो दोस्तों आपका तीन सितंबर से स्टार्ट हो चुकी है और इक्कीस सितंबर तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर किसकी वैकेंसीज कितना है डिसिप्लिन वाइज, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैकेनिकल के लिए टोटल उनतीस सीट है, जिसमें आपका जनरल में तेरह है, ओ बी सी में आठ है, एस सी में पाँच है, एस टी में एक है, ई डब्ल्यू एस में दो है। इस तरह से मैकेनिकल आपने डिप्लोमा से किए हैं तो उनके लिए आपका उनतीस सीट है। इलेक्ट्रिकल के लिए यहाँ पर पंद्रह सीट है, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए तीन सीट है, इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए चार सीट है, सिविल के लिए तेरह सीट है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए एक सीट है और ऑफिस के लिए यहाँ पर तेईस सीटें हैं और फाइनेंस के लिए यहाँ पर दो सीट है। इस तरह से टोटल आपका यहाँ पर नब्बे सीट दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर पीरियड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की बात करें तो ये आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो आपका थ्री इयर्स का रहेगा और थ्री इयर्स के बाद आपका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड भी होगा, डिपेंड करेंगे इनके प्रोजेक्ट रिक्वायरमेंट और आपका इंडिविजुअल परफॉर्मेंस के आधार पर, ठीक है। तो आपका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड भी होगा, ठीक है। फर्स्ट ईयर आपका सैलरी जो रहेगा चौबीस हज़ार चार सौ प्लस आपका छः हज़ार एक सौ रुपये आपका ओ टी रहेगा, ठीक है, यानी कि तीस हज़ार के आसपास आपका सैलरी रहने वाली है। उसके बाद सेकेंड ईयर आपका सैलरी रहेगा पच्चीस हज़ार और प्लस आपका छः हज़ार दो सौ अट्ठा अस्सी रुपये आपका ओवर टाइम रहेगा। थर्ड ईयर आपका पच्चीस हज़ार नौ सौ और छः हज़ार चार सौ अस्सी रुपये ओ टी मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर कैलकुलेट करोगे तो आपको काफ़ी अच्छा सैलरी देखने को मिलेगा, ठीक है। एज की बात करें तो आपका अठारह साल मिनिमम होना चाहिए और मैक्सिमम आपका तीस साल होना चाहिए और एज की काउंटिंग आपका इक्कीस सितंबर दो हज़ार चौबीस के आधार पर होना चाहिए, ठीक है। और बाईस सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे के बीच में आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, ठीक है, जिसमें आपका इकतीस तीस साल मैक्सिमम होना चाहिए और अट्ठाईस अठारह साल मिनिमम। और साथ ही एज का रिलैक्सेशन आपको मिलेगा, ओ बी सी है तो तीन साल और ऐड कर सकते हैं, यानी कि तैंतीस साल तक अप्लाई करेंगे, एस सी एस टी है तो पाँच साल, ठीक है। पी डब्ल्यू डी के लिए और एक्स सर्विसमैन के लिए अलग से एज का रिलैक्सेशन आपको पैंतालीस साल तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो इसमें दो स्टेज में आपका सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया। सबसे पहले आपका रिटर्न होगा जिसमें हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा और नाइन्टी मिनट आपको समय दिया जाएगा, अस्सी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। अस्सी क्वेश्चन रहेगा, आपका सौ मार्क रहेगा, पैंतालीस मिनट आपको। उसके बाद जो है डिस्क्रिप डिस्क्राइब टाइप का भी क्वेश्चन होगा, इसमें आपका पैंतालीस मिनट का समय दिया जाएगा, ठीक है, जिसमें अस्सी क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, नब्बे मिनट टाइम दिया जाएगा। और जो online question objective type online question जो होगा वो आपका सौ मार्क्स का रहेगा और जो डिस्क्राइब टाइप का होगा यानी लिखने वाला होगा वो आपका अस्सी क्वेश्चन रहेगा, नब्बे मिनट आपको दिया जाएगा, ठीक है, सॉरी पैंतालीस मिनट आपको दिया जाएगा, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो।
यहाँ पर देखिए ऑब्जेक्टिव टाइप में आपको जनरल अवेयरनेस से पाँच क्वेश्चन रहेगा, रीजनिंग से पाँच क्वेश्चन रहेगा, मैथमेटिक्स से दस क्वेश्चन रहेगा, जनरल इंग्लिश से दस है, और जो भी आपका ब्रांच है उससे रिलेटेड आपका पचास क्वेश्चन रहेगा। उसके बाद डिस्क्रिप्टिव डिस्क्रिप्टिव टाइप की बात करें तो यानी कि लिखने वाले, जो इसमें आपका राइटिंग इंग्लिश होगा, इंग्लिश लैंग्वेज में आपको लिखना होगा, ठीक है। इंग्लिश से रिलेटेड आपको कोई टॉपिक वगैरह दिया जाएगा उसको आपको लिखना है। इसके लिए आपको यहाँ पर बीस मार्क्स का रहेगा, टोटल आपका सौ मार्क्स का एग्जाम होगा, ठीक है, दो टाइप का। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर रिजर्वेशन वगैरह वगैरह देख सकते हो क्या क्या रहेगा, ठीक है। तो ये सारे कंडीशन है दोस्तों। अगर इसके लिए अप्लाई देखिए एप्लीकेशन फ़ी भी रखा गया है, छः सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी है, जो कि आपको अपने डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या ऑनलाइन के थ्रू आप जो है पेमेंट कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट Cochin Shipyard पे जाना है, करियर पेज पे जाना है, सी एल कोची पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, आपको रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म को फिल कर देना है, ठीक है। ऑनलाइन एग्जाम वगैरह जो भी होगा आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से या आपको ईमेल के थ्रू ईमेल के थ्रू आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि इसका एग्जाम कब है, ठीक है। आपको ईमेल वगैरह में ईमेल आ जाएगा एग्जाम के लिए। अब बात करते हैं दूसरा जो वैकेंसीज आया उसके बारे में, I T I. तो दोस्तों ये Cochin Shipyard का दूसरा नोटिफिकेशन है और तीन नोटिफिकेशन है, एक का मैंने बताया था बताएंगे, then इसके बाद आपका तीसरा जो नोटिफिकेशन आया है उसके बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। तो ये जो दूसरा नोटिफिकेशन दोस्तों वो आपका आया था चौदह अगस्त को ही आया था, बट अभी भी इसका डेट अप्लाई करने का भी है, आप चौदह अगस्त तक चौदह सितंबर तक अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो पोस्ट दोस्तों आपका आया है वर्कमैन पोस्ट के लिए, ठीक है। और ये आपका C M R C M S R U unit की तरफ से जारी किया गया है, जो कि आपका I T I के लिए वैकेंसीज आने वाली है, ठीक है। और यहाँ पर दो पहला जो वैकेंसीज है वो आपका आउटफिट असिस्टेंट पाइप फिटर के लिए है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो outfit assistant fitter pipe pipe plumber के लिए। तो आपने अगर I T I या N T C national trade apprenticeship वगैरह फिटर ट्रेड से किए हो या प्लम्बर वगैरह से, तो आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। तो आपने अगर I T I fitter या प्लम्बर वगैरह से किए हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन तीन साल मिनिमम आपके पास एक्सपीरियंस भी आपका होना चाहिए, ठीक है। और लैंग्वेज आपको वर्किंग लैंग्वेज आपको हिंदी और मराठी दोनों में से जो भी आता है आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो वैकेंसीज है मोरिंग एंड स्काफोल्डिंग असिस्टेंट की वैकेंसीज है, इसके लिए टेंथ पास मांगा गया, ठीक है। तो आपने अगर टेंथ पास है या आपने I T I वगैरह भी की हो और तीन साल का एक्सपीरियंस है इससे रिलेटेड, आपने अगर फिटर वगैरह से I T I की हो या प्लम्बर वगैरह से, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसका जो फॉर्म है दोस्तों चौदह अगस्त से स्टार्ट था, तेरह सितंबर तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो सारे प्रोसेस एक ही तरह है। आउटफिट असिस्टेंट के लिए यहाँ पर दो सीटें हैं और मोरिंग एंड स्काफोल्डिंग असिस्टेंट के लिए यहाँ पर बारह सीट है। इस तरह से I T I के लिए यहाँ पर चौदह सीट आपको देखने को मिल जाएगा। तीन साल का एक्सपीरियंस आपके है और फिटर वगैरह से या प्लम्बर वगैरह से आपने I T I की है तो आप इसके लिए अप्लाई करेंगे।
यहाँ पर सैलरी की बात करें तो आउटफिट असिस्टेंट का सैलरी फर्स्ट ईयर आपका तेईस हज़ार तीन सौ है, आपका पाँच हज़ार आठ सौ तीस रुपये ओ टी भी रहेगा। सेकेंड ईयर आपका चौबीस हज़ार रहेगा और आपका छः हज़ार ओ टी रहेगा, ठीक है, और यानी कि तीस हज़ार के आसपास रहेगा। और थर्ड ईयर आपका चौबीस हज़ार आठ सौ रहेगा और छः हज़ार दो सौ रुपये ओ टी रहेगा। बाकी यहाँ इस तरह से फिर है मोरिंग एंड स्काफोल्डिंग असिस्टेंट की भी आपका सैलरी वगैरह दिया है। बाकी सबका कंडीशन एक ही है। आपको कैसे आउट एज की बात करें तो इसके लिए भी तीस साल का एज रखा गया है। बाकी आपका एज का रिलेक्शन ओ बी सी वगैरह को तीन साल, एस सी एस टी का पाँच साल। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो देखिए आपका आ, इसमें दो दो प्रोसेस है, फेज वन और फेज टू। फेज वन में आपका क्या रहेगा, पचास जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेगा तीस नंबर का, और फेज टू में आपका प्रैक्टिकल टेस्ट होगा सत्तर नंबर का, ठीक है। तीस नंबर आपका एग्जाम होगा, रिटन एग्जाम, जो कि उसके बाद सत्तर नंबर आपका प्रैक्टिकल टेस्ट होगा, दोनों मिला के आपका फाइनल मेरिट बनेगा, ठीक है, हंड्रेड मार्क्स का। मोरिंग एंड स्काफोल्डिंग असिस्टेंट की बात करें तो इसका प्रैक्टिकल होगा पहले फेज वन में अस्सी नंबर का, और फेज टू में आपका प्रैक्टिकल टेस्ट होगा बीस नंबर का। इस तरह से टोटल सौ नंबर है, दोनों मिला के आपका फाइनल मेरिट बनेगा, ठीक है। टाइमिंग वगैरह यहाँ पर दिया है। अब बात करते हैं तीसरे नोटिफिकेशन के बारे में जो कि बी बीटेक के लिए है। तो ये वैकेंसी दोस्तों आपका थर्ड वैकेंसीज है और ये बी बीटेक के लिए वैकेंसीज है। और ये जो रिक्वायरमेंट आपका आया दोस्तों Cochin Shipyard Limited Mumbai ship repair unit C M S R U unit Mumbai की तरफ से ये जारी किया गया, ठीक है। यहाँ पर पहला जो पोस्ट आपका प्रोजेक्ट ऑफिसर मैकेनिकल के लिए है, जिसमें आपका मैकेनिकल से होना चाहिए बी बीटेक साठ परसेंट के साथ और दो साल के आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेवेंट फील्ड में, ठीक है। नेक्स्ट जो वैकेंसी है प्रोजेक्ट ऑफिसर इलेक्ट्रिकल के लिए, इसमें भी आपका बी या बीटेक आपने इलेक्ट्रिकल से कर रखे हो और साठ परसेंट आपका मार्क्स है तो आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। इसमें भी दो साल के आपका रेलेवेंट फील्ड में एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर प्रोजेक्ट ऑफिसर इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए भी है, तो आपने बी बीटेक इंस्ट्रूमेंटेशन वगैरह से कर रखे हैं तो इसके लिए अप्लाई करेंगे, लेकिन इसमें भी दो साल के एक्सपीरियंस मांगा गया। इसका जो फॉर्म है दोस्तों आपका अट्ठाईस अगस्त से स्टार्ट हुआ है और सत्ताईस सितंबर तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। प्रोजेक्ट ऑफिसर मैकेनिकल के लिए यहाँ पर चार सीटें हैं और प्रोजेक्ट ऑफिसर इलेक्ट्रिकल के लिए तीन वैकेंसीज है और प्रोजेक्ट ऑफिसर इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए यहाँ पर एक सीट है। इस तरह से टोटल मिला के यहाँ पर आठ सीट आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, जो कि बी बीटेक वाले अप्लाई करेंगे, ठीक है। इनका भी कॉन्ट्रैक्ट आपका थ्री इयर्स का रहेगा। बाकी यहाँ पर सैलरी की बात करें तो फर्स्ट ईयर आपका सैलरी रहेगा सैंतीस हज़ार, सेकेंड ईयर आपका अड़तीस हज़ार और थर्ड ईयर आपका चालीस हज़ार रहेगा। और आपका फिक्स है ये आपका ओ टी तीन हज़ार रुपये पर मंथ रहेगा, ठीक है। तो ये सारे कंडीशन है। तीस साल इसमें भी रखा गया है, अठारह से लेकर तीस साल तक आपका एज होना चाहिए। और सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पर देखिए पहले आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेगा पचास नंबर का और आपका पर्सनल इंटरव्यू बीस नंबर का रहेगा और power point presentation assistant work experience आपका तीस नंबर का रहेगा। टोटल मिला के सौ नंबर रहेगा और इस तरह से आपका सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया, ठीक है। तो आप यहाँ पर एक बार अच्छा से देख लीजिएगा, ठीक है।
तो ये वैकेंसीज है दोस्तों, आपको अप्लाई कैसे करना है, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आपको अप्लाई करना है। जैसे हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए, हम अपने टेलीग्राम चैनल पर इसका ऑनलाइन अप्लाई का लिंक भी वहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और इसका पी डी एफ भी मैं वहाँ पर प्रोवाइड कर दूंगा या इसका ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक, ठीक है। दोनों में से कोई भी एक प्रोवाइड आपको कर देंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।